Hey guys, welcome back to my channel. सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दें। आज का डिज़ाइन आपको बहुत पसंद आएगा। हम आपको पूरी जैकेट बनाना बताएंगे। तो हमने इसको पूरा sweater बनाया है फुल बाजू का, बट पार्ट वन में हम आपको हाफ जैकेट बनाना बताएंगे। सेकंड पार्ट में हम आपको sweater बनाना बताएंगे फुल बाजू का। अगर आपको हाफ जैकेट बनानी है तो आप पार्ट वन देखें, अगर आपको पूरा sweater बनाना है, दोनों बाजू बनानी है तो आप दोनों पार्ट देखें। तो part2 का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में दिया है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो देखिए किसी भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन कैसे चेक करते हैं हम आगे वीडियो में बता देंगे। तो हमने इस डिज़ाइन का पैटर्न डाला था, बहुत सारे कमेंट आए थे कि पूरा, आ, पूरी जैकेट बनाना बताएं, पूरा sweater बनाना बताएं, तो आप लोगों के कहने पर हमने बनाया है। देखिए किसी भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन कैसे चेक करते हैं, जैसे ये वाला वीडियो चल रहा है ना, इसके साइड में जो बटन दिखेगा इसको आप जब टच करेंगे तो जो बॉक्स खुलेगा उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहते हैं। यहाँ पर आपको सेकंड पार्ट का लिंक मिलेगा, या फिर आप क्या करें, चैनल पे जाएं, देखिए ऑल बनाए, इसको टच करेंगे तो चैनल ओपन होगा। फिर ये वीडियो में जाएंगे जब आप, तो आपको सारी वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगी, part2 भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से किसी भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, चैनल पे जा सकते हैं। देखिए हमने थ्री प्लाई की ऊन ली है और क्रोशिया नंबर आपको दिखा दें ग्यारह है, साइज चौंतीस और छत्तीस साइज आने वाला है, चौंतीस वालों के आएगा और छत्तीस वालों के आएगा। अगर इससे छोटा साइज बनाना है तो आगे वीडियो में बता देंगे। अब हमने चेन बनाई है, एक सौ पाँच चेन बनाई है। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए तीन चेन छोड़ के चौथी वाली चेन में डालकर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो चेन को काउंट किया तो हमारे पास दो डबल क्रोशिया हो गई हैं और हम बैक साइड का बना रहे हैं, ठीक है। फिर हम एक चेन छोड़ेंगे और यहाँ पर इसमें डालेंगे एक डबल क्रोशिया बनाया, इसके पास वाली चेन में डालेंगे दो हो जाएंगी हमारे पास। फिर इसके पास वाली चेन में डालेंगे, यहाँ पर तीन हो जाएंगी। देखिए तीन होने के बाद अब हम एक चेन बना के सेम इसी जगह एक और बनाएंगे तो चार डबल क्रोशिया हो जाएंगे हमारे पास। देखिए इस तरीके से चार डबल क्रोशिया हो गई। फिर इसके पास वाली चेन में बनाएंगे पाँच हो जाएंगी, देखिए, और ये लास्ट छः, छः डबल क्रोशिया हमारे पास हो गई, ठीक है। अब हम तीन चेन छोड़ेंगे, चौथी वाली चेन में डालकर एक दो तीन, तीन चेन छोड़ के चौथी वाले में डालकर इस तरीके से बनाएंगे। देखिए एक दो तीन, तीन बार में धागा निकाला, सारे फंदे हम एक साथ निकालेंगे इस तरीके से। अब तीन चेन लेके सेम इसी जगह फिर से डालेंगे, एक दो और एक तीन, इस तरीके से दो बार हो गया। फिर तीन चेन लेके वापस इसी जगह डालेंगे, एक, दो और ये तीन। ठीक है, इस तरीके से एक फूल हमने बना लिया। अब फिर से हमें तीन चेन छोड़नी है, चौथी वाली चेन से हम स्टार्ट करेंगे। तीन चेन छोड़ के चौथी वाली चेन में डालेंगे। यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाया, इसके पास वाली चेन में डालेंगे, दो हो जाएंगे हमारे पास। इसमें डालेंगे, देखिए तीन हो जाएंगी। एक चेन लेके सेम इसी जगह फिर से डालेंगे हम चार, पाँच और ये छः। छः डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर से हमें तीन चेन छोड़ के देखिए छः हमने बनाया है। पहले तीन डबल क्रोशिया बनाया, चौ सॉरी पहले दो डबल क्रोशिया, फिर तीसरे वाले में हमने एक चेन लेके वहीं से स्टार्ट किया। अब फिर से हम तीन चेन छोड़ेंगे, चौथी वाली चेन में फिर से फूल बनाएंगे। देखिए एक बार फंदा निकाला, दो और एक तीन। सारे फंदे एक साथ निकालने के बाद तीन चेन लेकर वापस इसी जगह डालेंगे, फिर से तीन बार फंदे लेंगे हम। फिर सारे एक साथ निकालने के बाद फिर तीन चेन लेकर वापस इसी जगह डालेंगे, तीन बार में फंदे लेकर फिर से निकाल दिया। देखिए दो बार हमारे फूल बन गए हैं। ठीक है, अब फिर से हमें छः फंदे बनाने हैं, जैसे अभी हम बीच बीच में बना रहे हैं इस तरीके से। तो तीन चेन छोड़ के चौथी चेन से फिर से स्टार्ट करेंगे। तीन चेन छोड़ी, चौथी वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर इसके पास वाली चेन में डाल के बनाएंगे, दो हो जाएंगे हमारे पास। तीसरी वाले में हमें क्या करना है, एक डबल क्रोशिया बनाना है, फिर एक चेन लेकर सेम इसी जगह से फिर से स्टार्ट करना है। देखिए चार हो जाएंगी हमारे पास और यहाँ पर पाँच हो जाएंगी और ये छः। ठीक है, तो हमारा जो डिज़ाइन है ना वो हमारा बारह फंदों में पड़ेगा। तो बारह के हिसाब से आप चेन बनाएं। हमें सात बार फूल बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। ठीक है, इतना बार बनाने के बाद अब हमने स्टार्टिंग में जैसे दो डबल क्रोशिया बनाई थी ना, तो वैसे हमें फिर से बनाना है। देखिए यहाँ पे ये छः फंदे बनाने के बाद, देखिए तीन फंदे बनाने के बाद उसी चेन से हमने तीन फंदे बनाने हैं। इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे। जैसे स्टार्टिंग में हमने दो डबल क्रोशिया के बाद एक चेन छोड़ी थी, इस तरीके से अब हम एक चेन छोड़ के यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसके पास वाले में भी एक बनाएंगे। तो हमारा जो जो डिज़ाइन बनी है, सात ये फूल बने हैं ना, सत्तानवे चैन में बनी है। इतनी चैन हमारी एक्स्ट्रा है, हमने 105 चैन ली थी और सत्तानवे चैन में हमारी डिज़ाइन बन गई है। इसको हम बाद में खोल देंगे। अब हम क्या करेंगे, देखिए अगर आपको इसे छोटा साइज़ बनाना है तो आप पीछे की साइड छः बार फूल बनाएं।
अब हमने तीन चेन बना ली और देखिए इस वाले फंदे को इस तरीके से क्रोशिया डालेंगे, यहाँ पर इसको उठाएंगे और एक डबल क्रोशिया बनाया। अब हमारे पास छः फंदे हैं तो हम पहला फंदा छोड़ेंगे और सेकंड वाले को उठाएंगे। देखिए पहला फंदा छोड़ दिया, सेकंड वाले को उठा के एक डबल क्रोशिया बनाया और ये दो, और तीसरा हम इसके अंदर बनाएंगे। तीन के बाद फिर हम एक चेन लेकर और वापस इसी जगह बनाएंगे, चार हो जाएंगे हमारे पास, पाँच और एक छः। तो दोनों साइड से हमारे एक एक फंदे छूट जाएंगे। देखिए दोनों साइड से एक एक फंदे को हम छोड़ेंगे तो हमें छः के छः फंदे फिर से कर लिए, ठीक है। अब हम तीन चेन बना के तीन चेन बनाएंगे, एक दो और तीन। तीन चेन बना के इस फूल के ऊपर हमें इस तरीके से यहाँ पर ज्वाइन करना है। फिर तीन चेन बना के फिर से देखिए जो छः फंदे हैं पहले वाले को हम छोड़ेंगे, सेकंड वाले को उठा के एक डबल क्रोशिया बनाया, दो तीन, फिर एक चेन लेकर वापस इसी जगह बनाएंगे, चार पाँच और ये लास्ट वन छः, छः बार बना लिया हमने, ठीक है। दोनों साइड से एक एक हमें फंदा छोड़ना है। फिर तीन चेन लेकर यहाँ पर डाल के इसको ज्वाइन करेंगे। तो इसी तरीके से डिज़ाइन हमारी बनेगी। दो रो की डिज़ाइन है, एक रो में फूल वाला डिज़ाइन बनाना है, दूसरी रो में हमें तीन तीन चेन लेकर फूल के बीच में ज्वाइन करना है। फिर देखिए छः फंदे हैं, पहला फंदा छोड़ के एक दो तीन, एक चेन, चार पाँच और एक छः। फिर से हमने छः फंदे बना लिए, दोनों साइड से एक एक फंदा छोड़ दिया। तो फिर से तीन चेन बना के एक दो तीन, तीन चेन बना के यहाँ पर इसको ज्वाइन करेंगे। फिर से देखिए हम एक दो तीन, तीन चेन लेके यहाँ पर बनाएंगे इसको, एक दो, तीसरा इसके अंदर बनाएंगे, एक चेन, चार पाँच और एक छः। तो इसी तरीके से इस पूरे रो को हम कंप्लीट करेंगे। आगे दिखाते हैं आगे क्या करना है, ठीक है। लास्ट में हमारे पास दो फंदे बचे हैं तो इसमें भी हमें सेम रिपीट करना है। देखिए पहले तो एक फंदा हमने इसको छोड़ दिया, इस वाले फंदे को उठा के बनाएंगे यहाँ पर, और एक फंदा लास्ट वाले में बनाएंगे। देखिए इस वाले में इस तरीके से डालेंगे, इसमें बनाएंगे। तो दो रो हमने कंप्लीट कर ली हैं। अब फिर से हमारा फूल वाली डिज़ाइन बनेगी। तो एक रो में हमें फूल बनाना है, दूसरी रो में जो अभी हमने बताया था वो बनाना है। फिर से देखिए तीन चेन लेकर और इस फंदे को फिर से हम उठा के बनाएंगे। यहाँ पर जो दूसरा वाला फंदा है इसको उठाएंगे, यहाँ पर इसको बना लेंगे। देखिए अब फिर से छः फंदे आ गए तो पहला फंदा छोड़ेंगे, दूसरे वाले फंदे को उठा के बनाएंगे। यहाँ पर एक दो, तीसरा फंदा बनाएंगे बीच में इसके अंदर। एक चेन लेकर वापस इसी जगह डाल के बनाएंगे, चार फंदे हो जाएंगे हमारे पास। पांचवा फंदा इसको उठाएंगे और ये छः छः फंदे फिर से हमने पूरे कर लिए। अब फिर से हम फूल बनाएंगे इसके ऊपर। तो तीन बार में फंदे लेकर सारे फंदे एक साथ निकाल दिए, तीन चेन वापस इसी जगह डालेंगे और तीन बार में फंदे निकालेंगे। देखिए सारे फंदे निकाल दिए, तीन चेन वापस इसी जगह डाल के फिर से देखिए हमने इस तरीके से फूल बनाना है। तो सिंपल सा डिज़ाइन है, एक रो में हमें फूल बनाना है, एक डिज़ाइन एक रो में हमें तीन तीन चेन लेके इस पर ज्वाइन करने हैं और जो छः फंदे बनाए हैं उसको सेम वैसे ही बनाना है हमें जैसे हम बना रहे हैं। पहला फंदा छोड़ना है और दूसरे फंदे को बनाना है। देखिए दोनों साइड से हमें एक एक फंदा छोड़ना है और इस तरीके से हर रो में हमें इस जगह पे कोई भी चेंज नहीं करना है। देखिए पहला फंदा छोड़ दिया, एक दो, तीसरा इसके अंदर बनाएंगे हम, तीन हो जाएंगे, एक चेन लेके चार पाँच और ये छः, ठीक है। तो इस रो को हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है। इसी तरीके से अभी आपको दो बार ये फूल दिख रहे हैं, हमें टोटल सोलह बार फूल बनाने हैं। उसके बाद हम मुड्ढे आपको बताएंगे मुड्ढे कैसे, मुड्ढे पर कैसे फंदे घटाने हैं। तो इसी तरीके से बनाते जाना, सिंपल है, कोई चेंज नहीं है। देखिए हमने एक दो तीन चार पाँच बार ये फूल बना लिए हैं। इस तरीके से हम टोटल और सोलह बार फूल बनाने के बाद दिखाते हैं। देखिए हमने यहाँ पर सोलह बार फूल बना लिए हैं, आपको दिखा दें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह बार हमने फूल यहाँ पर बना लिए। इतनी लेंथ रखी है। अगर आपको इससे ज़्यादा लेंथ रखनी है तो आप सत्रह या अट्ठारह बार फूल बनाने के बाद मुड्ढे घटाएं। अब हम मुड्ढे पर फंदे घटाएंगे। मुड्ढे पर देखिए अब हम क्या करेंगे, एक चेन लेकर इसको घुमाएंगे।
एक चेन ले ली हमने। देखिए एक चेन नहीं लेंगे, पहले हम पांच फंदे घटाएंगे। देखिए स्लिप स्टिच बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे हमें घटाने हैं। देखिए इस तरीके से स्लिप स्टिच बनाते हुए पांच फंदे हमने घटा दिए। छः का डिज़ाइन है तो तीन फंदे डिज़ाइन वाले घटाए हैं और दो फंदे जो स्टार्टिंग वाले हैं वो घटाए हैं। अब देखिए पांच फंदे घटाने के बाद हमने तीन चेन ले ली। तीन चेन लेने के बाद देखिए चेन को काउंट किया तो एक डबल क्रोशिया है हमारे पास। अब इसमें डालेंगे तो दो हो जाएंगी देखिए, और यहाँ पर लास्ट तीन, तीन डबल क्रोशिया हमने सादा बनाना है। देखिए हमने पांच फंदे घटाए, छः डिज़ाइन में से तीन घटाए हैं और दो स्टार्टिंग वाले। अब हमें यहाँ पर फूल बनाएंगे तो तीन, तीन बार धागा लेके सारे फंदे एक साथ निकालेंगे। तीन चेन लेकर एक, दो, तीन वापस इसी जगह डालेंगे और एक, दो और एक तीन, तीन बार में फंदे निकाल दिए। फिर से तीन चेन लेकर एक, दो, तीन वापस इसी जगह डाल के तीन बार में फंदे निकालेंगे। ठीक है, इस तरीके से हमने बना लिया। पांच फंदे घटाने के बाद तीन डबल क्रोशिया के बाद हमने एक फूल बना लिया। अब इसमें छः फंदे हैं तो एक फंदा छोड़ा, छः फंदे हैं। देखिए पहला फंदा छोड़ के दूसरे वाले को उठाएंगे, एक डबल क्रोशिया बनाया, दो, दो बनाने के बाद तीसरा इसके अंदर बनाएंगे हम, तीन डबल क्रोशिया हो गए। एक चेन लेकर वापस इसी जगह डाल के चार हो जाएंगे देखिए, और ये पाँच, ये छः। ठीक है, छः डबल क्रोशिया हमने बना लिया। अब फिर से इस फूल के ऊपर फूल बनाएंगे हम यहाँ पर। सिंपल है, तीन बार में फंदे निकालने हैं, फिर सारे फंदे एक साथ निकाल के तीन तीन चेन लेनी है। इस तरीके से फूल हमारा कंप्लीट हो जाएगा। आपको हम दिखा दें, देखिए इस तरीके से फूल बना लिया हमने। अब इसी तरीके से डिज़ाइन बनाते हुए हम दूसरे साइड तक लेकर जाएंगे। तो देखिए हमने इधर से फंदे घटाए हैं और हम यहाँ तक आ गए। यहाँ के भी हमने पांच फंदे छोड़ दिए, तीन फंदे सिर्फ बुने हैं और सादा बुने हैं। ठीक है, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हमने इधर से छोड़ दिए। अब देखिए फिर से हम तीन चेन बना के इसको घुमाएंगे और तीन फंदे सादा बनाएंगे। अब हमारे मुड्ढे पर तीन फंदे सादा चलेंगे। तो यहाँ पर एक, दो और एक तीन, तीन फंदे सादा बनाने के बाद अब तीन चेन बना के जैसे हम फूल पे बना रहे थे सेम वैसे ही बनाना है। देखिए तीन चेन लेकर यहाँ पर डालेंगे और ज्वाइन किया, सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे यहाँ पर।
फिर से तीन चेन लेकर एक, दो, तीन, यहाँ पर जो छः फंदे हैं इसमें से पहला फंदा छोड़ के दूसरे वाले फंदे को उठा के बनाएंगे। देखिए तीसरा बीच में बना लिया, एक चेन लेकर वापस इसी जगह बनाएंगे तो चार फंदे हो गए हमारे पास, पाँच और ये लास्ट छः, छः फंदे हमने फिर से बनाने हैं, ठीक है। फिर से तीन चेन लेकर एक, दो, तीन, तीन चेन लेकर इस फूल के ऊपर हमें ज्वाइन करना है सिंगल क्रोशिया से। फिर से तीन चेन बना के एक, दो, तीन, फिर से जो छः फंदे हैं ना उसमें पहला फंदा छोड़ के दूसरे वाले फंदे को उठा के बनाएंगे। तीन बनाने के बाद एक चेन लेके वापस इसी जगह चार हो जाएंगे हमारे पास। पांचवें फंदे को इस तरीके से उठा के बनाएंगे, छठे फंदे को बनाएंगे। तो अब हमें इसी तरीके से डिज़ाइन को बनाना है। तो एक रो में हमें फूल बनाना है और एक रो में हमें सादा बनाना है। बट हमें पांच जो फंदे हमने छोड़े हैं इसको इस पर नहीं बुनना है, यहाँ तक बुनते हुए लेके जाएंगे दूसरी साइड तक, यहाँ तक, यहाँ से फिर रिपीट कर देंगे। टोटल हम सात बार फूल और बना लेंगे, उसके बाद हम आगे आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो सात बार फूल बनाने के बाद आगे आपको दिखाएंगे। तो हमने यहाँ पर मुड्ढे घटा दिए थे, उसके बाद देखिए यहाँ पर मुड्ढे घटाने के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इतने हमने फूल और बना लिए, इतनी लेंथ रख ली है। तो पीछे के साइड हमारे पास सात बार फूल बनाए थे हमने चौड़ाई में। तो आगे के साइड हमें तीन फूल बनाने हैं, ठीक है। तीन फूल आएगा और प्लस बटन पट्टी आएगी। तो आगे का हम बनाना आपको बताते हैं। देखिए हमने एक पार्ट बना लिया, आपको दिखा दें ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो हमने तीन बार फूल बनाए हैं और प्लस बटन पट्टी बनाई है। मुट्ठे भी हमने सेम तरीके से घटाए हैं और गले पर हमने फंदे घटाए हैं। तो इस तरीके से आपका आ जाएगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं इसको कैसे बनाना है। देखिए ठीक है, इस तरीके से हमने तीन बार ये बनाए हैं। तो इसके लिए हमने पचास चेन डाली हैं और अब हम क्या करेंगे, बट हम क्या करेंगे साठ चेन बनाएंगे, ठीक है। ज़्यादा चेन बन जाएंगी तो बाद में हम खोल भी सकते हैं, कम चेन हो गई तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अब हमने तीन चेन छोड़ के चौथी वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाया, चेन को काउंट किया तो दो डबल क्रोशिया हमारे पास हो गई। अब हम फिर से एक चेन छोड़ेंगे और दूसरी वाली चेन में डाल के देखिए एक डबल क्रोशिया बनाया, दो, दो डबल क्रोशिया हो गया हमारे पास। तीसरे वाले में हम क्या करेंगे, देखिए तीन डबल क्रोशिया के बाद हमें एक चेन लेनी है और वापस इसी जगह डाल के चार, देखिए चार हो गई।
पाँच और ये छः। छः फंदे हमने बना लिए सादा, ठीक है। दो के बाद तीस, तीसरे फंदे में हमें दो बार बनाना है, ठीक है। छः फंदे हमने बना लिए यहाँ पर। तो अब हम क्या करेंगे, तीन चैन छोड़ेंगे, चौथी चैन में फूल बनाएंगे। चौथी वाली चैन में देखिए तीन बार में फंदे लेकर फंदे एक साथ निकालेंगे। इस तरीके से लेकर सारे फंदे एक साथ निकालने के बाद तीन चेन लेंगे हम और वापस इसी जगह डाल के देखिए वापस इसी जगह डाल के फिर से तीन बार में फंदे निकालेंगे इस तरीके से। फिर तीन चेन लेकर वापस इसी जगह डाल के फिर से देखिए एक, दो और ये तीन। तो इस तरीके से हमारा फूल बनेगा। अब फिर से हम पांच चेन, सॉरी तीन चेन छोड़ेंगे, चौथी वाली चेन में फिर से छः फंदे सादा बनाएंगे। तीन चेन छोड़ के चौथी वाली चेन में एक डबल क्रोशिया और एक दो डबल क्रोशिया और एक तीन। तीन बनाने के बाद एक चेन लेके उसी चेन में हमने फिर से बना ली तो चार हो गई और एक पाँच और एक छः। छः डबल क्रोशिया के बाद फिर से हमें फूल बनाना है तीन चेन छोड़ के फिर से हम फूल बनाएंगे इस तरीके से। तीन चेन छोड़ेंगे, चौथी वाली चेन में फिर से फूल बनाएंगे। तो देखिए तीन चेन छोड़ के चौथी चेन में फिर से हम फूल बनाएंगे इस तरीके से। तीन बार फंदे लेकर सारे फंदे एक साथ निकालेंगे और फिर से हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, वापस इसी जगह डाल के फिर से बनाएंगे। देखिए यहाँ पर एक दो तीन, फिर से तीन चेन लेकर सेम इसी जगह फिर से बनाएंगे। इस तरीके से हमने फूल बना लिया। फिर से हम तीन चेन छोड़ के और फिर से छः फंदे सादा बनाएंगे। देखिए तीन चेन छोड़ के चौथी वाले चेन में डालकर एक डबल क्रोशिया बनाया, इसके पास वाली चेन में बनाएंगे तो दो हो जाएंगे हमारे पास और एक तीन। तीन डबल क्रोशिया के बाद हमें एक चेन लेनी है। यहाँ पर हम एक चेन लेकर सेम इसी जगह डाल के चार और ये पाँच और ये लास्ट छः। ठीक है, तो इसी तरीके से हमें तीन बार फूल बनाने हैं फ्रंट साइड में और बटन पट्टी बनानी है। तो आगे हम आपको दिखाते हैं आगे क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर हमने एक, दो और ये तीन, तीन बार फूल बना लिए और उसके बाद छः फंदों की ये डिज़ाइन बना ली। अब हमें पांच फंदे बटन पट्टी के लिए बनाने हैं। ठीक है, तो आपको हम बता दें एक, एक साइड में हमें बटन पट्टी के फंदे इस साइड बनाने हैं और एक, एक साइड में हमें स्टार्टिंग में ही बटन पट्टी के फंदे बनाने हैं। इस बात का आपको ध्यान रखना है, वरना आपका जो है sweater गड़बड़ हो सकता है, इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें। तो एक जो हमने एक साइड का बना लिया उसमें हमने स्टार्टिंग में ही पांच फंदे बटन पट्टी के बनाए हैं। अब जो दूसरा पार्ट हम बना रहे हैं इसमें हम बटन पट्टी के फंदे इस साइड बना रहे हैं। ठीक है, पूरा डिज़ाइन ख़त्म होने के बाद ये पांच फंदे हमने बटन पट्टी के बनाने हैं इस तरीके से। अब जो एक्स्ट्रा चेन बची है उसको हम खोल देंगे। तो इसीलिए हमने ज़्यादा चेन पड़वाई थी, अगर बच जाती हैं तो उसको हम खोल सकते हैं, कम पड़ जाएंगे तो हमें दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे पास एक, दो और ये तीन, तीन बार फूल आगे की साइड है और सात बार फूल हमने पीछे की साइड रखे हैं। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन लेके इसको घुमाएंगे। घुमाने के बाद पहले हमें पांच फंदे बटन पट्टी के बनाने हैं, उसके बाद डिज़ाइन बनानी है। ठीक है, तो कैसे बनाएंगे, तीन चेन लेके चेन को काउंट किया तो एक डबल क्रोशिया है हमारे पास, दूसरे वाले में डालेंगे तो दो हो जाएंगी और ये तीन। देखिए बटन पट्टी पर हमें इस तरीके से फंदे बनाने हैं पाँच, देखिए चार हो गए और ये पाँच, पाँच फंदे बनाने हैं। उसके बाद जो पाँच फंदों सॉरी छः फंदों का डिज़ाइन है हमारे पास, इसमें हमें पहला फंदा छोड़ना है, सेकंड फंदे को इस तरीके से उठा के बनाना है। तो एक फंदा हमने बना लिया, देखिए दूसरे फंदे को उठा के बनाएंगे इस तरीके से, तीसरा फंदा इसके अंदर हम बनाएंगे, एक चेन लेके वापस इसी जगह बनाया तो देखिए तीन फंदे हो गए, एक चेन लेके बनाएंगे, चार हो जाएंगे हमारे पास, और पांचवें फंदे को उठा के बनाएंगे और ये छठा फंदा भी उठा के बनाएंगे। दोनों साइड से हमें एक एक फंदा छोड़ना है इस तरीके से। अब फिर से हम तीन चेन बनाएंगे। इस वाले फूल के बीच में हमें ज्वाइन करना है, फिर से तीन चेन बनानी है, एक, दो, तीन, तीन चेन बना के फिर से छः फंदे हैं, पहला फंदा छोड़ना है और सेकंड लास्ट वाला छोड़ना है। ठीक है।
तो इस तरीके से बनाना है। तीन फंदे हो गए, एक चेन लेके वापस इसी जगह डाल के बनाएंगे तो चार हो जाएंगे। पांचवा फंदा भी उठा के बनाएंगे और लास्ट छठा फंदा भी हम उठा के बनाएंगे इस तरीके से। फिर से हमें तीन चेन बनानी है, एक दो तीन, इसको यहाँ पर ज्वाइन करना है। तो इसी तरीके से पूरी रो हम कंप्लीट करेंगे, फिर आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है। यहाँ तक बनाने के बाद दिखाते हैं। तो हमने पूरा यहाँ तक बना लिया है। अब फिर से हम तीन चेन लेकर इसको घुमाएंगे, एक दो तीन, तीन चेन ले ली। अब देखिए पहले फंदे को हम उठा के बनाएंगे इस तरीके से। तो I hope आपको ये डिज़ाइन समझ आ रहा होगा। अगर आपको दिक्कत लगे तो एक वीडियो का लिंक हम और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, उसमें हमने डिज़ाइन बनाना बताया है, तो वहाँ से जाके देख लें, ठीक है। फिर से हमें छः फंदे पूरे करने हैं। देखिए दो फंदे हो गए, तीसरा हम इसके अंदर बनाएंगे, फिर एक चेन लेकर वापस इसी जगह बनाएंगे तो चार हो जाएंगे हमारे पास, और ये पाँच, और ये लास्ट छः। छः फंदे के बाद हमें फिर से फूल बनाना है। देखिए छः फंदे बनाने के बाद अब फिर से हम फूल बनाएंगे तो तीन बार में फंदे निकालेंगे। देखिए एक, देखिए तीन बार में फंदे लेकर सारे फंदे एक साथ निकाल दिए, तीन चेन, वापस इसी जगह तीन बार में फंदे लिए, सारे फंदे एक साथ निकाल दिए, तीन चेन, वापस इसी जगह डाल के फिर से बना लिया। तो एक बार हमारा फूल बन गया है, ठीक है। फिर से हमें छः फंदे हैं, जैसे भी हमने बनाए थे वैसे बनाने हैं, फूल के ऊपर फूल बनाना है। इसी तरीके से अभी हमारे पास दो बार फूल हैं, हमें टोटल जो है सोलह बार फूल बनाने हैं। सोलह बार के बाद अब जो पांच फंदे हमने बटन पट्टी के बनाए हैं, यहाँ पर कोई चेंज नहीं होना है, इसको हम ऐसे ही बनाएंगे। तो दो बार फूल अभी हमारे पास बन रहे हैं। हम सोलह बार फूल बनाने के बाद फिर आपको मुड्ढे घटाना बताएंगे, प्लस गले पर फंदे कैसे घटाए जाते हैं वो बताएंगे, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पर इतना बना लिया है, काउंट करके आपको दिखा दें। देखिए दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह बार हमने फूल बना लिए हैं। तो इतनी हमने लेंथ रखी है। इसके बाद अब हमारा बटन, बटन पट्टी का साइड है। तो देखिए हम जैसा कि हमने बोला, एक देखिए इतना हमारा हो गया है, ठीक है, सोलह बार हो गया है। अब हम फंदे घटाएंगे तो एक साइड में हमारी बटन पट्टी अभी हम आपको बताएंगे। देखिए इतना हमारा हो गया, इतनी लेंथ हो गई है। अब हम पांच फंदे यहाँ पर घटाएंगे, जैसे हम ये हमने पीछे वाले बैक साइड में फंदे घटाए थे वैसे हमें पांच फंदे घटाने हैं। तीन बार ये फूल हमने बनाए हैं और बटन पट्टी बनाई है। अब पांच फंदे हम घटाएंगे। तीन चेन लेके पहले हमें बटन पट्टी के फंदे बनाने हैं, पांच फंदे। देखिए पांच फंदे हमने पहले बटन पट्टी के बना लिए सादा। अब हमारे पास ये छः फंदों का डिज़ाइन है, तो एक एक फंदा घटाएंगे, दूसरे फंदे को उठाएंगे। पहले हम एक बनाया और ये दो बनाए, जैसे अभी तक हमने बनाया था सेम वैसे ही हमें बनाना है। तीसरा फंदा इसके अंदर बनाएंगे और फिर एक चेन लेकर, एक चेन लेकर।
चार फंदे हो गए हमारे पास, पांचवा फंदा उठा के बनाएंगे, पाँच हो गए और ये लास्ट छः, छः फंदे बनाने के बाद देखिए पूरा बनाने के बाद अब हम तीन चेन लेकर यहाँ पर इसको ज्वाइन करेंगे बीच में। तो जैसा हम डिज़ाइन बनाकर ला रहे थे सेम वैसे ही हमें बनाते हुए दूसरे साइड तक लेकर जाना है। वहाँ पर हम पांच फंदे घटाएंगे, ठीक है। फिर तीन चेन लेके इस वाले फन इस वाले डिज़ाइन को बनाएंगे। कि हम इस साइड तक आ गए हैं। यहाँ पर जो हमारे फंदे हैं सात फंदे हैं, तो हमें तीन फंदे बनाने हैं। देखिए पहले वाली चेन में डाल के बनाया, एक फंदा हो गया, दो और ये तीन, सॉरी आठ फंदे हैं, हमने तीन फंदे बना लिए, पांच फंदे हमें घटाने हैं। देखिए यहाँ पर आपको पांच फंदे घट जाएंगे। देखिए पांच फंदे हमें घटाने हैं। उसके बाद देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर तीन चेन लेकर एक दो तीन, तीन चेन लेकर इसको घुमाएंगे। पांच फंदे हमने यहाँ पर घटा दिए, तीन चेन ले ली। अब देखिए इसको घुमाने के बाद सेकंड वाले फंदे में डालेंगे। चेन को काउंट किया तो दो डबल क्रोशिया हो गई और ये लास्ट तीन, तीन डबल क्रोशिया के बाद अब हमें ये वाला फूल बनाना है। तो पहले तीन बार में फंदे लेकर सारे फंदे निकालने के बाद तीन चेन वापस इसी जगह डाल के तीन बार में फूल, तीन बार में फंदे निकालेंगे। फिर से तीन चेन वापस इसी जगह डालेंगे। इस तरीके से एक बार हमारा फूल बन गया। फिर से देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फिर से जो छः फंदे हैं इसमें से एक फंदा पहले छोड़ेंगे, इसको बनाएंगे। हम बना रहे हैं वैसे ही बनाना है। तीन चेन, तीन डबल क्रोशिया के बाद एक चेन लेनी है और ये चार, पाँच और ये छः, छः बार बनाने के बाद फिर से हम फूल बनाएंगे। इस तरीके से बनाने के बाद फिर से हम फूल बनाकर और इसको दूसरे साइड तक लेकर जाएंगे। मुड्ढे घटाने के बाद हमने देखिए एक बार फूल बनाया है, दो बार और बना के टोटल तीन बार जब हमारे फूल बन जाएंगे उसके बाद हम गले पर आगे बताएंगे क्या करना है। देखिए यहाँ पर हमने मुड्ढे घटाए, उसके बाद हमने तीन फूल की लेंथ और बना ली है, तीन फूल की लंबाई बढ़ा ली है। अब हम आगे के साइड से गले के फंदे घटाएंगे, ठीक है। तो गले के फंदे कैसे घटाने हैं बहुत ध्यान से आप लोग देखना। देखिए जो हमने डिज़ाइन बनाई है छः फंदों की डिज़ाइन है, सबसे पहले तो हम उसमें फंदा घटाएंगे, जैसे हमने यहाँ पर घटाया है। देखिए पूरा एक हमारा पर फंदे घटाने के बाद एक दो तीन, तीन के बाद हमने आगे का गला घटाना स्टार्ट किया है। आप दो के बाद भी गला घटाना स्टार्ट करते हैं। हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फूल की लेंथ रखी है मुड्ढे पर। तो दो फूल के बाद भी अब फंदा घटाना स्टार्ट करते हैं। हमने तीन के बाद फंदा घटाना स्टार्ट किया है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने तीन चेन बनानी है।
तीन चैन के बाद इसमें डालेंगे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। चैन को काउंट किया तो दो डबल क्रोशिया होगी हमारे पास। और तीसरे वाले में डालेंगे तीन, चार और ये लास्ट पाँच। पाँच फंदे हमने बटन पट्टी के बना लिए। अब देखिए हमारे पास यहाँ पर छः फंदे हैं तो हम चार फंदे बनाएंगे, दो फंदे हम घटा देंगे, ठीक है। देखिए दो फंदों को हम घटाएंगे और हम सिर्फ चार फंदे बनाएंगे। अभी तक हम छः फंदे बना रहे थे, बट अब हम चार फंदे बनाएंगे। यहाँ पर डालकर एक फंदा बनाया, एक चेन लेकर वापस इसी जगह डाल के बनाया, दो फंदे हो गए और एक तीन फंदे और एक चार फंदे, ठीक है। अभी तक हम छः फंदे बना रहे थे डिज़ाइन में, अब हमने चार फंदे बनाए हैं, दो फंदे हमने घटा दिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बटन पट्टी के बाद से ही फंदे घटाने हैं और बाकी जैसा हम डिज़ाइन बना रहे हैं सेम वैसे ही हमें बनाना है। तीन चेन लेके यहाँ पर इसको ज्वाइन करेंगे। ज्वाइन करने के बाद फिर से तीन चेन बनानी है। पर जो छः फंदे बना रहे हैं उसको वैसे ही बनाएंगे। देखिए एक फंदा हो गया, दो, तीसरा फंदा इसके अंदर हमने बना लिया, एक चेन लेकर सेम इसी जगह फिर से बनाएंगे तो चार फंदे हो जाएंगे। पांचवा फंदा उठा के बनाएंगे और ये लास्ट छठा फंदा भी हम उठा के बनाएंगे, ठीक है। जैसे हम डिज़ाइन बना रहे थे वैसे ही बनाना है, सिर्फ बटन पट्टी के साइड में हमें हर रो में एक एक फंदा घटाते जाना है। स्टार्टिंग में हमने दो फंदे घटा दिए, अब हम एक एक फंदा घटाते जाएंगे। तो तीन चेन लेके पहले इस डिज़ाइन को हम कवर करके और इस रो को पूरा लास्ट तक लेकर जाएंगे। तो इसको यहाँ तक बनाते हुए लेकर आएंगे लास्ट तक, फिर यहाँ से फिर से डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक आ जाएंगे, फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पर फिर से हमें फंदा घटाना है तो साइड में है, हमें फिर से बुनते हुए गले के साइड तक लेकर जाना है, फिर बताते हैं आपको क्या करना है, ठीक है। हम बनाते हुए यहाँ तक आ जाएंगे, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। तो हम यहाँ तक आ गए हैं, हमने फूल बना लिया है। तो हमने यहाँ से देखिए यहाँ तक हम आ गए, फिर से हम गले के साइड आ गए, बटन पट्टी है हमारे पास और ये जो चार फंदे हमने बनाए थे वो फंदे हैं। तो चार फंदों में से अब हमें तीन फंदे सादा बुनने हैं, एक फंदा फिर से घटाना है, ठीक है। इसके लिए देखिए हम क्या करेंगे, तीन फंदे में देखिए इस वाले फंदे को उठाएंगे, इस वाले को बनाया, एक फंदा हो गया, दूसरे फंदे को उठा के बनाएंगे और तीसरा फंदा हम इसके अंदर बनाएंगे। तो तीन फंदे हम बनाएंगे, एक फंदा हमने घटा दिया, ठीक है। अब फिर से पांच फंदे हमने बटन पट्टी पे रखे हैं, तो पांच फंदे बटन पट्टी के बनाएंगे। यहाँ पर डालकर पहले वाले में डालेंगे तो एक फंदा हो जाएगा।
देखिए पांच फंदे हमने बटन पट्टी के बना लिए इस तरीके से, ठीक है। अब फिर से हम तीन चेन लेके बटन पट्टी के फंदे बनाएंगे। पांच फंदे बटन पट्टी के बाद अब हमारे पास तीन फंदे हैं, तो अब हम एक फंदा फिर से घटाएंगे, दो फंदे यहाँ पर बनाएंगे। देखिए इस वाले में बनाएंगे एक फंदा हो जाएगा और इसके पास वाले में बनाएंगे तो दो फंदे हमारे पास यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। एक फंदा हमने फिर से घटा दिया। अब फिर से जैसा हम डिज़ाइन बना रहे हैं सेम वैसे ही बनाएंगे। तीन चेन लेकर कि तीन चेन बना के एक दो तीन, तीन चेन बना के यहाँ पर इसको ज्वाइन करेंगे। फिर से तीन चेन बना के जैसा हम डिज़ाइन बना रहे हैं सेम वैसे ही बनाते हुए लास्ट तक लेकर जाएंगे। जैसा डिज़ाइन बना रहे हैं वैसे बनाते हुए लास्ट तक लेकर आएंगे। यहाँ से फिर से हम स्टार्ट करके यहाँ तक आ जाएंगे, फिर यहाँ पर एक फंदा घटाएंगे। तो देखिए हमने फिर से गले के साइड हम आ गए हैं, तो यहाँ पर दो फंदे हैं। अब हम फिर से एक फंदा घटाकर एक फंदा बनाएंगे। देखिए पर डाल के एक डबल क्रोशिया बना लिया। इसके बाद हमें पांच फंदे बटन पट्टी के बनाने हैं। देखिए एक, पांच फंदे बटन पट्टी के बनाने के बाद अब हम तीन चेन लेकर फिर से बटन पट्टी बनाएंगे। कि फिर से हमने बटन पट्टी बना ली। अब हम फिर से फंदा घटाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हमें दो चेन लेकर देखिए इस वाले फंदे को हम घटाएंगे, एक दो तीन, तीन चेन बना लेंगे और यहाँ पर डाल के इसको ज्वाइन कर देंगे। फिर से तीन चेन बना के एक दो तीन, तीन चेन बना के इस वाली डिज़ाइन को हम बनाएंगे। जैसे हम बना रहे हैं वैसे ही बनाने हैं। छः के छः फंदे करने हैं। देखिए एक दो और तीसरा फंदा फिर से इस, इसके अंदर बनाना है। फिर एक चेन, चार पाँच और लास्ट छः, छः फंदे फिर से हमने बना लिए। हम फिर से दूसरी साइड तक लेकर जाएंगे इसको बनाकर।
यहाँ तक लेकर आएँगे पूरा दूसरे साइड तक और फिर दूसरी साइड से फिर से हम गले के साइड आ जाएँगे, फिर दिखाते हैं, ठीक है। ये देखिए हम गले की साइड आ गए। अब हमने यहाँ पर अभी तक हम तीन तीन फूल बना रहे थे, अब हमने दो फूल बना लिए, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारे फंदे घटते जाएँगे और बटन पट्टी के जो पांच फंदे हमने बनाए हैं उसको वैसे ही बनाना है। तो अब बटन पट्टी के पांचों फंदे बनाने के बाद फिर आगे हम आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है। तो बटन पट्टी के फंदे बनाने के बाद देखिए यहाँ पर फिर से हमने बटन पट्टी के फंदे बना लिए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक और ये दो, दो चेन लेकर इसमें यहाँ पर ज्वाइन करेंगे इसको, फिर से दो चेन बनाएंगे और ये, ये वाले फंदे बनाएंगे हम। ठीक है, तो इसी तरीके से हमें हर रो में फंदा घटाना है। आप दो फूल के बाद भी फंदा घटाना स्टार्ट कर दें। तो सात फूल की लेंथ हम करने के बाद आगे आपको दिखाएंगे। तो I hope आपको इतना समझ आ गया होगा। इसी तरीके से फंदे घटते जाएंगे हमारे। तो हम पूरा बनाने के बाद आगे आपको दिखाते हैं। पूरा बन गया। इसी तरीके से हम घटाते हुए पूरा हमने बना लिया है। और तो टोटल अगर हम फूल की लंबाई काउंट करें तो हमारे पास तेईस फूल हैं। सोलह फूल के बाद सत्रहवें फूल, सोलह फूल के बाद हमने मुड्ढे घटाए हैं और उसके बाद सात फूल हमने और बना के उसकी लंबाई करी है। पीछे के साइड चौड़ाई में हमारे पास सात फूल हैं, आगे के साइड हमने तीन तीन फूल का चौड़ाई रखी है, ठीक है, क्योंकि हमारी बटन पट्टी भी आ गई है इसलिए एक दो तीन। तो इसी तरीके से हमने दोनों पार्ट बना लिए हैं। अब हम आपको ज्वाइन करना बताएंगे, ज्वाइन कैसे करना है। इस तरीके से हमने घटाए हैं। अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत लगे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम एक दो वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से देख सकते हैं आप लोग। अब इसको हम ज्वाइन करेंगे रॉन्ग साइड से रखकर और इस तरीके से हम पहले मुड्ढे ऊपर के ज्वाइन करेंगे, फिर नीचे की फिटिंग हम निशान लग, फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। दोनों पहले यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाएंगे, फिर हमने जो मुड्ढे बनाए हैं इसके नीचे हमें यहाँ से और लंबाई में सिलाई लगानी है फिटिंग की। उसके बाद हम आगे बटन लगा के दिखाते हैं। हमने देखिए पूरा बना लिया है, यहाँ पर बटन भी लगा दिए हैं। बहुत प्यारा सा प्यारी सी जैकेट बन गई है। अगर आपको हाफ जैकेट बनानी है तो आप बना सकते हैं। अगर आपको फुल sweater बनाना है तो part2 का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया है, वहाँ से जाके देखें। I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो अब मैं आपको मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, जब तक आप इसको एंजॉय करें। बाय। और हाँ, मुझे फेसबुक पर ज़रूर फॉलो करें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बाय।